अलिगर के छलार सामुदाइक स्वास्त केंद्र पर नस्पंदी शिवर का आयोचन किया गया डॉक्टर के लापरवाही से ओपरेशन के दौरान महिला के तबद बिगड़ने पर ओपरेशन करने के डॉक्टर थेतर छोड़ कर भाग गए आनन फानन में शिकायत के बाद जिला मुख्याले से नस्पंदी करने के लिए दूसरी टेम भी जी गई पिछले काफी दिनों से अलिकर चनपत के छरार इलाके में इस्थित सामुदाइक स्वास्त केंद्र पर डॉक्टर लापरवाही के बड़े मामले सामने आ रहे है ताजा मामले में डॉक्टर की लापरवाही करीब दर्चन भर महिलाओं की जान के लिए खत्रा बन गए हाला कि जिला मुख्याले के टीम की सूजबूच के चलते मामले को काबू में कर दिया गया है आपको बता दी कि सामुदारिक स्वास्त केंद्र पर महिला नस्बंदी के लिए शिविर कायोजन की आ गया था करीब 31 महिलाओं ने नस्बंदी के लिए रेजिस्ट्रेशन कराया था इसी बीच महिलाओं के परिजनों ने सामुदाइक स्वास्त केंद्र पर डॉक्टरों की लापरवाही को लेकर जम कर हंगामा किया मौके पर पहुची पुलिस ने हंगामा करते लोगों को समझा बुजा कर शांद किया वही मामले में CMO ML अगरवाल ने ऑपरेशन के दौरान मशीन खराब होने की बात सुईकार की है मारीजों को छांट कर जिनको उपरेशन होने थे उनको चिन्नित किया गया था तथा उसमें जो है वो अपरेशन कर देते तब लेप्रोस्कोप में कुछ कमी आ गई थी जिसके कारण डोक्टर राजनर बंसल बहार आ ओटी से बहार आ गए ते किसे सही करा लो उन्होंने मु है तो उसके साथ बहार आए उनकी टीम के साथ और पागी बचे हुए सारे उपरेसन उनके साथ के दोनों टीमोंने किया कहीं कोई किसी तरह की कॉंप्लिकेशन नहीं भी थी जब देखी लेपरोस्कोप कोई इंस्टूमेंट खराब होता है, तो उससे कोई थोड़ी करता है, लेकिन डॉक्ट्साम हो ही थे, वो थ्यादा सियसी सब कहीं नहीं गेते, तदा डॉक्टर रामभ्यारी भी आदे घंटे में पहुंच गएते, रात में ही सभी केसों को उन्ह कि दिकत ने ही?